जितने भी लोग आपसे ये कह रहे हैं कि Graphic Design इस फील्ड में कोई करियर नहीं है, कोई फ्यूचर नहीं है, कुछ पैसा नहीं है, सब बकवास है, एकदम बेकार फील्ड है, कोई फ़ायदा नहीं है इस फील्ड में जाने से, ऐसे जो जो लोग आपको कह रहे हैं उन तक आपको ये वीडियो पहुंचाना है। वो लोग कौन हैं और ऐसा क्यों कह रहे हैं, ये सारा रिसर्च करके मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो गाइस, आने वाले कई सालों तक काम आने वाले इस वीडियो की अब शुरुआत करते हैं। देखिए गाइस, यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम्स है जिनका सॉल्यूशन हम ढूंढ नहीं रहे हैं। फॉर एग्जांपल, अगर किसी ने कुछ कह दिया तो उसे सच मान लेना बिना जांच पड़ताल किए, या फिर ज़्यादातर लोग जो कर रहे हैं उसी के पीछे जाना, वही सेम चीज़ करना। अगर कोई सक्सेसफुल हो रहा है किसी चीज़ में तो बस उसके पीछे लग जाना। उसके बाद प्रॉब्लम की अगर बात की जाए तो ज़्यादा मेहनत किए बगैर अच्छे खासे इनकम के बारे में सोचना, फास्ट, सब कुछ फास्ट करना है, हैशटैग अर्जेंसी का कीड़ा, अभी चाहिए, इमीडिएटली चाहिए, अगर नहीं मिलता है तो फ्रस्ट्रेट हो जाना, इरिटेट हो जाना, निगेटिव थॉट्स कंटिन्यूसली माइंड में लाना, या फिर डिमोटिवेट हो जाना और ठप हो जाना। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, सच सुनने की ताकत ना रखना। और एक मेन प्रॉब्लम की अगर बात की जाए तो अपने कंफर्ट जोन को पकड़े रहना, उसे छोड़ना ही नहीं, कोई नया चीज़ करने के लिए कदम ही नहीं उठाना, रिस्क ही नहीं लेना। नए फील्ड में जाने से कतराना, डरना, कन्फ्यूजन में रहना, या फिर दस लोगों से ओपिनियन लेना, या फिर जो ज़्यादातर लोग कर रहे हैं उसी के पीछे सर झुकाए चलना, भले ही वो आगे जाके गड्ढे में क्यों ना गिरे, बट सर झुकाना और उनके पीछे चलना, क्योंकि क्राउड चलना है ना बॉस, तो हम भी पीछे पीछे जाएंगे, हो सकता है उधर अच्छा हो। ये ये कुछ प्रॉब्लम्स है, ये सारे स्टूडेंट्स के साथ हो रहा है, इसीलिए मैं ये प्रवचन आपको दे रहा हूँ। ये चीज़ें जो भी मैंने अभी तक आपको बोली है इसके पीछे कोई रीज़न है, विदाउट रीज़न मैं कोई बात नहीं करता। बार बार लगातार स्टूडेंट्स ये क्वेश्चन मुझसे करते रहते हैं कि हमने किसी से सुना है कि Graphic Design Field में कोई करियर नहीं है, पैसे नहीं है, बकवास फील्ड है, ये है वो है, आने वाले समय में ये फील्ड डूबने वाली है, कांदा लहसुन ये सब बहुत सी चीज़ें मैं सुनते रहता हूँ इंस्टाग्राम पे या फिर फेसबुक पे या फिर यूट्यूब के कमेंट्स में। तो गाइस, उसी के बारे में मैं आज आपको डिटेल में बताने वाला हूँ कि ये कौन लोग हैं जो आपको इस तरह की बात करते हैं। इनके इस तरह से बात करने का रीज़न स्टेप बाय स्टेप हम जान लेते हैं। फर्स्ट, ये वो लोग हैं जो तगड़े कंपटीशन में, Graphic Design एक खतरनाक कंपटीशन वाली फील्ड है, यहाँ पे एक से एक महारथी बैठे हुए नॉलेज लेकर, तो ये ऐसे लोग हैं जो तगड़े कंपटीशन में हार गए हैं, फेल हो चुके हैं। फॉर एग्जांपल, वॉर चल रहा है और वॉर में ये बिना तलवारबाजी सीखे कूद गए हैं और आगे वाले जो महारथी थे उन्होंने अच्छे से इनको बजाया है और इनको बाहर निकाला है। गुस्सा आएगा कुछ लोगों को, उनके साथ लड़ नहीं सके, अपना अधूरा नॉलेज या फिर जो सिर्फ सॉफ्टवेयर का बेस का नॉलेज होता है, बेसिक सॉफ्टवेयर का, वो चार पांच सॉफ्टवेयर सीख कर ये Graphic Design की फील्ड में जंप किए और वहाँ पर मार खा गए, क्योंकि आगे वाला जो था वो सॉफ्टवेयर के साथ साथ ग्राफिक के पूरे टेक्निक जानता था।
ठीक है, तो वहीं पर खदेड़ दिए गए, बाहर आए, उस वॉर से बाहर आए एंड अपनी कमी छुपाने के लिए ये नहीं बताएंगे लोगों को जाके कि यार मैं कंपटीशन में बैक टू बैक हारा हूँ, आगे वाले एक से एक बंदे थे जिनके सामने मेरे डिज़ाइन टिके नहीं, ये नहीं बताएंगे। बाहर आके ये बोलेंगे कि यार बकवास फील्ड है, कुत्ते की तरह लोग पड़े हुए हैं, कोई कुछ भी करता है, कैसे भी करता है, ये वो, इस तरह से। तो कंपटीशन में जो लोग बहुत बुरी तरीके से हारे हैं वो इस तरह की बातें करने लगे हैं। दूसरा रीज़न है अननेसेसरी कंपटीशन और आबादी ऑफ फेक डिज़ाइनर्स। अब मैं हमेशा कहता हूँ genuine designers versus fake designers. असली डिज़ाइनर जो मेहनत से काम करते हैं, हर एक आर्ट वर्क दिन रात मेहनत करके बनाते हैं, और फेक डिज़ाइनर्स वही जो ईमानदारी से बनाया हुआ आर्ट वर्क होता है असली डिज़ाइनर्स का, वो चुराते हैं, उसको मॉडिफाई करते हैं, चेंज करके बेच देते हैं। तो ऐसे लोगों की आबादी बहुत बढ़ चुकी है। आबादी इतनी बड़ी है कि हर हर किसी को लगने लगा है कि ऑलमोस्ट ये जो फील्ड है वो ख़त्म होने को आई है। आप खुद देखिए, हर जगह पे, गली चौराहे पे, नुक्कड़ पे, हर हर जगह पे डिज़ाइनर्स आपको मिलेंगे। नॉलेज है नहीं है कोई मैटर नहीं करता, बट वो डिज़ाइनिंग की दुकानें खोलते हैं। वहाँ पर पचास, तीस, बीस, सौ, डेढ़ सौ में लोगो बनाना, ब्रोशर बनाना, बिजनेस कार्ड बनाना, इस तरह के काम करते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, ये लोग तो आजकल सोशल मीडिया पे भी आ गए हैं। आपका खुद का लोगो बनाइए पैंतालीस रुपये में, इस तरह के, मतलब ये एक्चुअल डिज़ाइनर्स नहीं है, ठीक है। ऐसे लोगों की वजह से बाकी लोगों को भी लगने लगा कि अरे क्या चालीस पचास रुपए के लिए इस फील्ड में जाने का क्या मिलता है इसमें, सौ रुपये मिलेगा ज़्यादा से ज़्यादा लोगो बनाने का। ऐसे लोगों की तादाद, आबादी ज़्यादा बढ़ गई है, इसलिए बाकी सारे लोगों को लगने लगा है कि सच में इस फील्ड में बहुत ही कम पैसे मिलते हैं, चालीस पचास सौ डेढ़ सौ इस तरह से। अगर कोई स्टूडेंट कहता है घर पे कि मैं सोच रहा हूँ graphic Design करूँ, तो घर वाले अपने आप बोल देते हैं क्या पढ़ा है उस फील्ड में, पाँच पचास रुपये कमा के कहाँ पे गली चौराहे पे छोटा सा दुकान खोल के बैठेगा क्या, कोई और अच्छा सा काम कर ले जहाँ पे ज़्यादा पैसे मिले तुझे, ये फील्ड मत चुन। या फिर बाकी लोग बोलते हैं उनको कि अरे वो पचास रुपये में काम करने वाले लोग हैं, तू क्या उसके अंदर जा रहा है, उस फील्ड में जा रहा है, वहाँ मत जा। कोई समझ के नहीं ले रहा है एक्चुअल में। जो लोग ऐसा कह रहे हैं कि वो फील्ड में पैसे नहीं हैं, उन लोगों को डिफरेंस पता नहीं है ओरिजिनल वर्सेस फेक डिज़ाइनर्स का। ओरिजिनल डिज़ाइनर्स अलग है, फेक डिज़ाइनर्स अलग है। कुछ फेक डिज़ाइनर्स की हरकतों की वजह से आज जेन्युइन डिज़ाइनर, जो ओरिजिनल डिज़ाइनर्स है, उनको भी तकलीफ उठानी पड़ रही है। फॉर एग्जाम्पल, अगर ओरिजिनल डिज़ाइनर बोलता है कि मैं लोगों के लिए दस हज़ार चार्ज करता हूँ, तो आगे वाला बोलता है कि किस बेस पे दस हज़ार चार्ज कर रहा है, जब वो गली में बैठा हुआ बंदा सौ रुपये में लोगो दे रहा है। ये हो रहा है। जितने भी लोग देख रहे हैं, सच है कि नहीं बताओ, कमेंट सेक्शन में लिखो। तो ये एक रीज़न है, लोगों को लग रहा है कि पैसे कम है इस फील्ड में या फिर नहीं है। तीसरा पॉइंट है या फिर तीसरा रीज़न है फोकट में ले लो वाले वेबसाइट्स। अब मार्केट में ऐसे कई सारे चिंदी चोर, छपरी, चिरकुट, साइट्स हैं जो डिज़ाइंस फ्री में देने का दावा करते हैं, बैक टू बैक बार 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 एडवर्टाइज करते जा रहे हैं कि ले लो लोगो फ्री में ले लो, ब्रोशर फ्री फ्री में ले लो, बिजनेस कार्ड ले लो, ये ले लो, वो ले लो, फ्री में है, सब फ्री में है, फ्री में, फ्री में। लोग ये सब कुछ देख रहे हैं, क्लाइंट्स देख रहे हैं, पेरेंट्स देख रहे हैं, बाकी सारे जो जितने भी लोग हैं, लोग नहीं लोग जितने भी हैं वो सब देख रहे हैं और वो सोच रहे हैं कि यार जो चीज़ फ्री में मिलती है ऐसी साइट्स पर उसके लिए हम पे क्यों करें। जो जेन्युइन डिज़ाइनर है जो बोल रहा है आके कि यार पाँच हज़ार तो भी दो एटलीस्ट, उसको बोल रहे हैं कि जो चीज़ साइट वाले फ्री में दे रहे हैं वो उस उसके लिए मैं तुझे पाँच हज़ार क्यों दूँ। लेकिन ये लोग सोच नहीं रहे कि वो साइट क्या है, क्या है, किस तरह से काम करती है, वहाँ पे जो लोगोज होते हैं वो कॉपीराइटेड होते हैं या नहीं होते, उनका यूज़ करने का फ़ायदा क्या है, उसका नुकसान क्या है, ये सोचते नहीं ये लोग। इसलिए बस साइट देख लिया कोई advertisement, logo free on our website, बस हो गए खुश। बोलते हैं कि बस हाँ लोगो फ्री में मिलता है आजकल, तो डिज़ाइनर को भी आके मुंह उठा के बोलने लगे फ्री में लोगो दो। <laughs> कई सारे ऐप्स हैं, एप्लीकेशंस हैं जो कहते हैं कि लोगो जो है वो मोबाइल में बन जाता है, ब्रोशर बिजनेस कार्ड मोबाइल में बन जाता है। उसी के साथ साथ वो कुछ टकले यूट्यूबर हैं, मूर्ख साले, वो ऐसे कुछ यूट्यूबर्स हैं जो चंद रुपयों के लिए आते हैं और बोलते हैं कि फ्रेंड्स इसमें लोगो बनाओ फ्रेंड्स और ये बेच दो फ्रेंड्स, थोड़ा सा कलर चेंज करके क्लाइंट खरीद लेगा, आपको कोई कॉपीराइट का इशू नहीं होगा फ्रेंड्स, मैं कहता हूँ फ्रेंड्स, ये फ्रेंड्स वो फ्रेंड्स। ये ऐसे मूर्ख लोग हैं जिनको मिलियंस में व्यूज़ है और जो अनजान बच्चे या फिर लोग हैं जिनको पता ही नहीं है what is logo design actual में क्या है, जिनको पता नहीं है वो लोग सच मान ले रहे हैं। क्योंकि हमारा प्रॉब्लम है ना, कोई अगर कहता है तो बिना जांच पड़ताल किए सच मान लेना। लोग मान लेते हैं कि अरे हाँ लोगो बन जाता है मोबाइल में तो क्यों पैसे देने का। चंद रुपयों के लिए कुछ यूट्यूबर्स, फेक यूट्यूबर्स जिनको मैं कहूँगा, जिनका कोई संबंध नहीं है दूर दूर तक Graphic Design से, ऐसे लोग आते हैं और अपने फ़ायदे के लिए क्राउड को भटका रहे हैं और क्राउड भी उनको यस सही कहा सर, ये हो रहा है, पॉसिबल है, ये वो है। What the hell is going on. उसके बाद कुछ महान यूट्यूबर्स हैं, महान प्रोफेशनल यूट्यूबर्स जिन्हें हम कहते हैं प्रोफेशनल, वो यूट्यूबर्स है जो कहते हैं कि डिज़ाइन रिसोर्स के नाम पे जो साइट्स है जो फोकट में डिज़ाइंस आपको दे रही है वो एज अ डिज़ाइनर आपने यूज़ करना चाहिए। क्यों यूज़ करना चाहिए भाई? डिज़ाइनर किस काम का अगर वो ऑलरेडी रेडीमेड डिज़ाइंस को यूज़ करके किसी को कुछ दे रहा है तो डिज़ाइनर किस काम का है? लेकिन नहीं, डिज़ाइनर का अगर टाइम बचाना है तो प्रोफेशनल वेबसाइट्स पे आपको डिज़ाइन रिसोर्सेस मिलेंगे, उसको डाउनलोड करना है आपको और चेंज करके बेच देना है। ये इस तरह के यूट्यूबर्स कुछ है मूर्ख जिनका कोई संबंध नहीं है Graphic Design से, इनको पता ही नहीं है what is exactly visual communication is, what is graphic design. इन लोगों के लिए Graphic Design मतलब बस वो कुएं के मेंढक, थोड़ा बहुत फोटो एडिट करो, थोड़ा इधर उधर से टाइपोग्राफी डाल दो, चमका दो, ओवरले डाल दो, हो गया Graphic Design, बस इतना ही। ऐसे तो हज़ारों एप्लीकेशंस फ्री में आ गए हैं जो ये सब कुछ करके दे रहे हैं, क्या फ़ायदा।
तो इन शॉर्ट कहने का मतलब है कि ऐसे फोकट वाले जो वेबसाइट है, फोकट में ले लो वाले, और इनको सपोर्ट करने वाले ऐसे जो फेक यूट्यूबर्स है या एजुकेटर्स है, इनकी वजह से सच में स्टूडेंट्स को लगने लगा है कि मोबाइल में लोगो बनता है, डिज़ाइन रिसोर्सेज फ्री में लेकर हम उसको बेच सकते हैं, या फिर क्लाइंट लोगों को लगता है कि ये साइट है वहाँ पे लोगो फ्री में मिल रहा है तो डिज़ाइनर को मैं क्यों दूँ। ये सारे रीजंस हैं जिनकी वजह से ये फील्ड ख़राब है, ऐसा कुछ लोग कहते हैं। ऐसे जो फेक यूट्यूबर्स है या फिर ऐसी जो साइट्स है, इनको मानने वाले वो लोग हैं जो आपको कहते हैं कि ग्राफिक डिज़ाइन इस फील्ड में करियर नहीं है। चौथा रीज़न है, प्रॉब्लम है जिस पे हमें वर्कआउट करना चाहिए कि भीड़ जहाँ हम वहाँ। थोड़े साल पीछे जाओ, पहले लोग बोलते थे कि डॉक्टर बनो, डॉक्टर बनो, डॉक्टर बनो, हर कोई घर में हर एक डॉक्टर ही बनने के पीछे लगा था। कुछ दिन बाद इंजीनियर बनने के पीछे लग गए, कुछ दिन बाद एमबीए बनने के पीछे लग गए। कितने तो भी लोग हैं, इंजीनियर्स हैं, एमबीए कंप्लीट कर चुके हैं, जिन्होंने पानीपुरी के ठेले डाले, किसी ने ऑटो चलाना सीखा है, किसी ने चाय के ठेले डाले, किसी ने छोटे मोटे रेस्टोरेंट्स ओपन कर दिए, वड़ा पाव की गाड़ियाँ डाली। कितने लोग हैं आप, आप खुद जाके चेक कीजिए। होता है, भीड़ के पीछे नहीं जाना चाहिए, भीड़ के पीछे जाके कोई फ़ायदा नहीं है। हमें कुछ नया ट्राई करना चाहिए, रिस्क लेनी चाहिए। क्यों डरते हैं हम नया कुछ करने से? क्या प्रॉब्लम क्या है? फेल ही हो जाएंगे ना। इनोवेशन रेट हमारा क्या है इंडिया का? क्यों यही यही सोच है, नहीं नहीं उस फील्ड में मत जाओ बाबा, ये होता है वो होता है, लोग ऐसा कहते हैं वैसा कहते हैं, वो फील्ड ख़राब है, बस मान लिया हम लोगों ने। उस फील्ड में जाके उस फील्ड को ठीक करने का काम नहीं करेगा कोई, या फिर मोटिवेट नहीं करेगा कि आपको लोग, बस डीमोटिवेट करेंगे, बोलेंगे उस फील्ड में कुछ नहीं है मत जाओ ये, और लोग मान भी लेते हैं, हाँ उसने कहा है तो सच भी होगा। एक्सपीरियंस पर्सन सोलह सत्रह साल से जो काम कर रहा है इस फील्ड में, जो ऑलरेडी सक्सेसफुल है, खुद को नहीं कहता मैं, बट ऐसे लोग हैं जो कह रहे हैं आपको कि अरे ऐसा कुछ नहीं है, सक्सेस हो सकता है, आप भरोसा करो खुद पे, मेहनत करो। यहाँ पे मेहनत लगती है, फोकट के लोगों को या फिर मलाई खाने वाले लोगों को यहाँ पे कोई भाव नहीं देता। आपको अगर ये बात झूठ लग रही होगी, मैं जो कुछ भी यहाँ पे प्रवचन आपको दे रहा हूँ, शायद आप देख रहे होगे नहीं देख रहे होगे, बट I B I S world की एक 2019 में की गई रिसर्च के अनुसार, आप जाकर डिस्क्रिप्शन में लिंक देख सकते हैं, मैं कुछ आपको आर्टिकल्स के लिंक्स वहाँ पर दे रहा हूँ, बिना रिसर्च किए मैं कोई बकवास नहीं करता। तो I B I S world 2019 के रिपोर्ट के अनुसार उन्होंने कहा है, this industry generated a revenue of 15 billion, 15 billion dollar, ठीक है, with an annual growth rate of 3.5%. It is expected to go further at a rate of 2.7% to become a fourteen point eight, fourteen point eight, चौदह पॉइंट आठ बिलियन डॉलर स्ट्रॉन्ग इंडस्ट्री। अब ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये I B I S world कह रहा है। दुनिया के जो रिसर्च करते हैं ना, ऐसे कई सारे रिसर्च वो लोग करते हैं, तो वो लोग कह रहे हैं जितने भी जेन्युइन डिज़ाइनर्स हैं, जितने भी ईमानदार डिज़ाइनर्स हैं, वो सब कह रहे हैं कि इस फील्ड में स्कोप है। मेरी बात नहीं आपको सुननी, आप सारे articles पढ़िए, सारी रिसर्च कीजिए, आपको खुद पता चल जाएगा। इनफैक्ट ये कोविड का जो हुआ है कोरोना, उसकी वजह से बाद में और ज़्यादा स्कोप आया है, आने वाले पाँच छः साल तक और ज़्यादा स्कोप है। बार बार कह रहा हूँ मैं, अच्छे ईमानदार graphic designer को जिसके पास प्रॉपर नॉलेज है उसको स्कोप है। आलसी, नेगेटिव, इधर उधर की सुनने वाला, बस भागदौड़ करने वाला, हैशटैग अर्जेंसी का कीड़ा जिसको रहता है कि अभी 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 इमीडिएटली मुझे चाहिए मुझे चाहिए, इस तरह के जो डिज़ाइनर्स है उनको कोई स्कोप नहीं है। जो लोग ईमानदारी से काम करेंगे, अच्छे से सोच समझ के हर एक प्रोजेक्ट पे काम करेंगे, एजुकेशन जो गेन करेंगे, अपग्रेड करेंगे खुद को, उनको स्कोप हर जगह है, इंडिया में भी है, बाहर भी है। मैं हर तरफ काम करता हूँ, मुझे पता है। मुझे पता है ज़्यादातर लोग जो है वो एंड तक देखते नहीं है वीडियोस, इसीलिए मैं क्या करता हूँ कि एंड में ऐसी टिप्स दे देता हूँ जो एंड तक देखने वालों को काम में आती है। ठीक है, तो एक मैं टिप आपको दे रहा हूँ, get ready for augmented reality A R और three D printing. Graphic design का फ्यूचर या फिर ग्राफिक डिज़ाइनर्स इन फील्ड्स में बहुत ज़्यादा लगने वाले हैं आगे आने वाले समय में। इन दो चीज़ों पर आप रिसर्च कीजिए, ए आर और थ्री डी प्रिंटिंग। ठीक है, आगे का फ्यूचर है हमारा। और ये जो टिप्स वगैरह दिया है मैंने या फिर जो भी मैंने कहा है, ये बहुत सारी रिसर्च करके मैंने कहा है। articles के लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, अगर आप चाहे तो उनको पढ़ सकते हैं। अगर आपने एंड तक वीडियो पूरा देखा है और ये टिप आपने देखी है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए, मुझे टिप मिल गई, मैं समझ जाऊंगा कि आप एंड तक देखने वाले व्यूवर्स में से हो। मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए please be creative and happy designing, and हाँ, रेडी रहो, बहुत मज़ा आने वाला है। जय हिंद।